Hello friends, welcome back to mill power private limited. कैसे हो आप लोग आज सब? बहुत सारे कस्टमर के फ़ोन आते हैं और हमें पूछते हैं कि मसाला पल्वराइज़र मशीन में कैसे फाइनेंस निकाला जाए। तो आज का वीडियो ये है कि आपको ब्लोअर पल्वराइज़र कैसे चला जाए और इसमें से आप फाइनेंस मटेरियल कैसे निकाल सकते हो। ये है तीन एच का ब्लोअर पल्वराइज़र। जनरली हमारे पास दो एच से लेके पच्चीस एच तक के अलग अलग मॉडल है। ये तीन एच का मॉडल है तो इसमें प्रोडक्शन कैपेसिटी आपको मिल जाएगा तीस से पैंतीस किलो प्रति घंटा। इस मशीन में आप सभी प्रकार के मसाले ग्राइंड कर सकते हो, जैसे कि chilli, coriander, mix masala, black pepper, dry leaves, सभी हर्ब्स इजीली ग्राइंड हो सकते हैं। इसमें अगर आपको कोर्स grinding करना है जैसे कॉर्न grinding या टर्मरिक का, तो इजीली हो जाएगा। इस मशीन में आप ऑयली मटेरियल ग्राइंड नहीं कर सकते हो, ना ही आप इसमें अनाज ग्राइंड कर सकते हो। इस मशीन का टोटल वेट मोटर के साथ 80 किलो जितना रहेगा। इस मशीन के साथ आपको एसेसरीज में रहेगा पाँच अलग अलग साइज़ का जाली, एंकर फास्टनर रहेंगे चार मशीन को फाउंडेशन करने के लिए। इस मशीन के साथ दो माइक्रोफाइन बैग्स रहेंगे, एक नीचे आउटलेट के लिए और ऊपर एक रहेगा जो एयर सर्कुलेशन में रहेगा। इस मशीन का चैम्बर साइज़ 10 इंच बाय 5 इंच का रहेगा। Two in one hammer mechanism रहेगा। स्ट्राइप हैमर 44 रहेंगे और हेडेड हैमर 22 रहेंगे। इस मशीन को अगर आप पुल्ली की साइड से देखते हो तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। इस मोटर में इलेक्ट्रिक मोटर 1440 आरपीएम सिंगल फेज या थ्री फेज लगेगा। यह है कंपनी का डेमो डिपार्टमेंट। यहाँ पे हमने सभी आटा चक्की, masala machine, vibro shifter, mixture machine, hot air dryer, सभी प्रकार के मशीन हमने डेमो में डिस्प्ले के लिए रखे हैं। कस्टमर यहाँ पे जो विजिट करते हैं, यहाँ पे हम उसको मशीन चालू करके मटेरियल डाल के पूरा तसल्ली देते हैं कि मशीन को कैसे चलाया जाता है, मशीन कैसा रहता है, उसका डिमेंशन या कैसे उसका नॉइस वगैरह रहता है। मशीन की ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जैसे हमने अभी देखा कि ब्लोअर पल्वराइज़र में से मसाला कैसे ग्राइंड किया जाता है, लेकिन आफ्टर grinding के बाद इसमें फाइन और कोर्स दोनों Powder रहेगा। ये वाइब्रो शिफ्टर मशीन है, इसको आप छन्नी मशीन भी कह सकते हो। इस मशीन में fine Powder और कोर्स Powder को अलग किया जाता है। जैसे हमारे घर में वो छोटा सा छन्नी होता है जो हम हाथ से छानते हैं, वैसे ही ये भी एक छन्नी मशीन है, लेकिन इसमें एक इलेक्ट्रिक मोटर रहेगा जो वाइब्रो मोटर रहता है थ्री फेज़ का, जो नीचे से मतलब वर्टिकल लगाया जाता है, जो नीचे से पूरे छन्नी को वाइब्रेट करता है और इसमें हम जो Powder डालेंगे उसमें फाइन और कोर्स Powder को अलग किया जाता है। और वीडियो के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया गया है, वहाँ पे कॉल करें। Thank you.